Hello friends, नमस्कार। आज हम बात करते हैं microphone के बारे में। और microphone यूट्यूब अगर अपन वीडियो बना रहे हैं या कोई रील्स बना रहे हैं या कोई शॉर्ट्स वीडियो बना रहे हैं या फिर हम डीएसएलआर कैमरे का यूज़ कर रहे हैं तो कौन सा microphone यूज़ करना चाहिए इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। आज करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। फ्रेंड्स, मेरे चैनल का नाम है onlysolution। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बात करते हैं बोया के B Y M one microphone के बारे में। ये मैंने जो है इसको फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है और फ्लिपकार्ट पर आसानी से मिल जाता है। दूसरी बात ये, इसकी एक सबसे अच्छी खासियत है ये कि 3.5 एम एम जैक में कैमरा प्लस डीएसएलआर दोनों में, मतलब स्मार्टफोन और डीएसएलआर दोनों में बहुत ही अच्छे से काम करता है और ये जेन्युइन ओरिजिनल प्रोडक्ट है। आप देख रहे होंगे कि स्टिकर जो चमक रहा है ये वाला, ये बिल्कुल जेन्युइन और ओरिजिनल प्रोडक्ट है। और यूट्यूब पर जो भी लोग वीडियो बनाते हैं इस इस माइक का ज़रूर उपयोग करते हैं। और इसके उपयोग करने से क्या फ़र्क पड़ता है आप पता लगा सकते हैं कि आवाज़ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है और आवाज़ की क्वालिटी के साथ साथ आपका वीडियो भी बहुत अच्छे से बनता है। अब इसके साथ क्या क्या मिला है, देखो मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ और इसके साथ मिला है मुझे इतना सामान। इस बॉक्स के साथ ये पाउच है, सॉरी उल्टा रख दिया मैंने, बोया का बोया इस पर है लिखा हुआ, मार्किंग की हुई है। ये पाउच है। अंदर से निकला है मुझे ये microphone बोया का, जो बताया गया है कि इसमें लिखा है कि 20 फीट लंबी केबल है। microphone ये रहा और इसके साथ जो सामान मिला है मुझे, सामान में मिला है मुझे डीएसएलआर में यूज़ की जाने वाली केबल और ये है कुशन जो इस microphone के ऊपर यूज़ किया जाता है। और वीडियो की क्वालिटी इसको यूज़ करने से बहुत अच्छी होती है, आवाज़ की साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। फ्रेंड्स, ये बोया का जो है B Y M one model, ये यूट्यूब पर वीडियो बनाने के लिए बहुत ही अच्छा। देखिए इसमें लिखा भी smartphone, camcorders, D S L R, audio recorders, P C and A T C. सबसे अच्छा सस्ता अगर कोई रिकॉर्डर है, वॉइस रिकॉर्डर, तो मुझे यही लगता है क्यों पसंद है, क्योंकि आपको ये आठ सौ रुपये के अंदर बहुत ही बेहतरीन चीज़ मिल जाती है। जो कई यूट्यूबर्स मैंने देखा है कि महंगे महंगे माइक यूज़ करते हैं, कोई ज़रूरत नहीं होती है उनकी, आप इसी से भी अच्छा काम चला सकते हो। और मेरे हिसाब से अगर कोई भी यूट्यूब पर वीडियो बनाने जा रहे हैं, कुछ भी करने जा रहे हैं, तो इस माइक का इस्तेमाल एक बार ज़रूर करें। इसके बीच में यहाँ पर एक सेल लगता है, क्योंकि मैं एक हाथ से इसको खोलूँगा तो देखते हैं खुलता है तो ठीक, नहीं तो यहाँ पर एक सेल लगता है, छोटा सा घड़ी, वो बिल्कुल छोटा सेल लगता है यहाँ पर। यानी कि अगर उस सेल का उपयोग तब करना है जब आपको, मैं आपको बताता हूँ कि जब आप डीएसएलआर से बनाते हैं, और अगर सेल का उपयोग नहीं भी करते हैं तो यहाँ पर ऑन और यहाँ पर ऑफ, यानी स्मार्टफोन और कैमरे, कैमरा यानी कि डीएसएलआर, यहाँ पर ऑन कर दीजिए तो ये डीएसएलआर पर काम करेगा। और इसको अगर आप ऐसे रखते हो ऑफ कंडीशन में तो ये कहाँ पर काम करेगा, स्मार्टफोन्स के लिए काम करेगा। फ्रेंड्स, जानकारी कैसी लगी आपको, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब, सब सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप मेरे इस चैनल पर तरह तरह के हर टॉपिक पर अलग अलग वीडियो आप देख पाएंगे। और इतना देखने के लिए धन्यवाद, thank you.